ओम शांति। दो तीन दो हज़ार चौबीस के साकार अनमोल धारणा युक्त मधुर महावाक्य हैं। मीठे बच्चे, यह नॉलेज बिल्कुल शांति की है, इसमें कुछ भी बोलना नहीं है, सिर्फ शांति के सागर बाप को याद करते रहो। क्वेश्चन, उन्नति का आधार क्या है? बाप की शिक्षाओं को धारण कब कर सकेंगे? आंसर, उन्नति का आधार है प्यार। एक बाप से सच्चा प्यार चाहिए। प्यार से याद करना, प्यार से सेवा करना, प्यार से बाबा को याद करके हाँ, जीवन में उमंग उत्साह लाना, तो उन्नति होती रहेगी। नज़दीक रहते भी यदि उन्नति नहीं होती तो ज़रूर लव की कमी है, बाबा से प्यार की कमी है। लव हो तो बाप को याद करें। याद करने से सब शिक्षाओं को धारण कर सकते हैं। उन्नति के लिए अपना सच्चा सच्चा चार्ट लिखो। बाबा से कोई भी बात छिपाओ नहीं। आत्म अभिमानी बनते खुद को सुधारते रहो तो धारणा भी होगी, बाबा से प्यार बढ़ेगा। <coughs> ओम शांति। बच्चे अपने को आत्मा समझ करके बैठो और बाप को याद करो। बाबा पूछते हैं, जब भी कहाँ सभा में भाषण करते हो तो घड़ी घड़ी यह पूछते हो कि तुम अपने को आत्मा समझते हो या देह? अपने को आत्मा समझकर यहाँ बैठो। आत्मा ही पुनर्जन्म में आती है। अपने को आत्मा समझ परम पिता परमात्मा को याद करो। बाप को याद करने से ही तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे। इसको योग अग्नि कहा जाता है। निराकार बाप निराकारी बच्चों को कहते हैं, मुझे याद करने से तुम्हारे पाप कट जाएंगे और तुम पावन बन जाएंगे। फिर तुम मुक्ति, जीवन मुक्ति को पाएंगे। सभी को मुक्ति के बाद जीवन मुक्ति में आना है जरूर। तो घड़ी घड़ी ये कहना पड़े, अपने को आत्मनिश्चय करके बैठो। भाइयों और बहनों, अपने को आत्मा समझ बैठो और बाप को याद करो। ये फरमान बाप ने दिया है। यह है याद की यात्रा। तो बाप कहते हैं, <coughs> मेरे साथ बुद्धि का योग लगाओ तो तुम्हारे जन्म जन्मांतर के पाप भस्म हो जाएंगे। ये घड़ी घड़ी तुम याद कराएंगे, समझाएंगे, तब समझेंगे।
कि आत्मा अविनाशी है और देह विनाशी है। अविनाशी आत्मा ही विनाशी देह धारण कर पाठ बजाई एक शरीर छोड़ दूसरा लेती है। आत्मा का स्वधर्म शांति है, वह अपने स्वधर्म को भी नहीं जानती। अब बाप कहते हैं, मुझे याद करो तो विकर्म विनाश होंगे। मूल बात यह है, पहले पहले तुम बच्चों को यही मेहनत करनी है, आत्मा समझना, आत्मा हो रहना, तो यही मेहनत बाबा कहते पहले पहले तुम बच्चों को <coughs> करनी है। बेहद का बाप आत्माओं को कहते हैं, इसमें कोई शास्त्र आदि उठाने की भी बात नहीं। तुम गीता का मिसाल देते हो तो भी कहते हैं तुम सिर्फ गीता उठाते हो, वेदों का नाम क्यों नहीं लेते हो? तो बाबा ने कहा है, उनसे पूछो वेद किस धर्म का शास्त्र है? कहते हैं आर्य धर्म का। आर्य किसको कहते हैं? हिंदू धर्म तो है नहीं, आदि सनातन तो है ही देवी देवता धर्म। फिर आर्य कौन सा धर्म है? आर्य तो आर्य समाजियों का धर्म होगा, आर्य धर्म तो नाम ही नहीं है। आर्य धर्म किसने स्थापन किया? तुमको वास्तव में गीता को भी नहीं उठाना है। पहली बात है, अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो तो सतो प्रधान बन जाएंगे। इस समय सब तमो प्रधान है। पहले पहले तो बाप का ही परिचय देना है, महिमा भी बाप की ही करनी है। यह भी तुम तब कह सकेंगे जब तुम खुद बाप को याद करते होंगे। <coughs> इस बात को बच्चों, इस बात की बच्चों की कमजोरी है। बाबा को याद करना, बाबा ने कहा ये कमजोरी है, इस कमजोरी को भरो, बाबा को याद करो तब औरों को भी कह सकेंगे। बाबा हमेशा कहते हैं याद की यात्रा का चार्ट रखो। दिल से हर एक पूछे हम कहाँ तक याद करते हैं। तुम बच्चे जानते हो, तुम बच्चों के दिल में अथाह खुशी रहनी चाहिए। तुमको अंदरूनी खुशी होगी तो दूसरों को भी समझाने का असर होगा। पहली मूल बात यही कहना, भाइयों और बहनों अपने को आत्मा समझो। ऐसे और कोई सत्संग में नहीं कहेंगे। वास्तव में सत्संग कोई है नहीं, सत का संग एक ही है।
बाकी है कुसंग। यहाँ है बिल्कुल नई बात। वेदों से तो कोई धर्म स्थापन हुआ ही नहीं, <coughs> तो हम वेदों को क्यों उठाए? कोई में भी यह नॉलेज है ही नहीं। खुद ही कहते हैं नेति नेति, अर्थात हम नहीं जानते, तो नास्तिक हुए ना। अब बाप स्वयं कहते हैं आस्तिक बनो, अपने को आत्मा समझो। यह बातें गीता में कुछ हैं, वेदों में है ही नहीं। वेद उपनिषद तो ढेर हैं, अब वह किस धर्म का शास्त्र है? मनुष्य तो अपनी बातें करते हैं, तुमको किसी का भी सुनना नहीं है। बाप तो सहज समझाते हैं, अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो तो पावन बन जाएंगे। इसलिए वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी को जानना है। तुम्हारा यह त्रिमूर्ति गोला है मुख्य, इसमें सब धर्म आ जाते हैं। पहले पहले है देवी देवता धर्म। बाबा ने कहा है <coughs> त्रिमूर्ति गोला बड़ा बड़ा बनाकर Delhi के मुख्य स्थान पर जहाँ आना जाना बहुत हो वहाँ पर लगा दो। तीन सीट पर, सीट में तो और धर्मों का नहीं आता, मुख्य है दो चित्र। समझाना है इस पर। पहले है बाप का परिचय, बाप से ही तो वर्षा मिलता है। इस बात का निश्चय कराने बगैर तुम्हारा कुछ भी कोई समझ नहीं सकेगा। एक बाप को ही नहीं समझा है तो दूसरे चित्रों पर तो जाना ही फालतू है। अलफ को समझने बगैर कुछ भी नहीं समझेंगे। बाप के परिचय बगैर और कोई भी बात ना करो। बाप से ही बेहद का वर्षा मिलता है। बाबा ख्याल करता है। ऐसी सहज बात क्यों नहीं समझते? तुम्हारी आत्मा का बाप वह शिव है, इनसे ही वर्षा मिलता है। तुम सब आपस में ब्रदर्स हो। जब इस बात को भूलते हो तब तमो प्रधान बन जाते हो। अब बाप को याद करो तो सतो प्रधान बन जाएंगे। मूल बात है रचयिता और रचना को जानना।
कोई भी नहीं जानते, ऋषि मुनि भी जानते नहीं थे। तो पहले पहले बाप का परिचय दे सबको आत्मिक बनना है, आस्तिक बनना है। बाप कहते हैं मुझे जानने से तुम सब कुछ जान जाएंगे, <coughs> मुझे नहीं जाना तो कुछ नहीं जाना, समझेंगे ही नहीं। मुफ्त तुम अपना समय वेस्ट करते हो। चित्र आदि जो भी ड्रामा अनुसार बने हैं वही ठीक है, परंतु तुम इतनी मेहनत करते हो फिर भी किसी की बुद्धि में बैठता नहीं। बच्चे कहते हैं बाबा क्या हमारे समझाने में कोई भूल है? बाबा फट से कह देते हैं हाँ भूल है। अलफ को ही नहीं समझा है तो फट से रवाना कर दो। बोलो जब तक बाप को नहीं जाना तब तक तुम्हारी बुद्धि में कुछ भी बैठेगा नहीं। तुम भी जब देही अभिमानी अवस्था में नहीं रहते हो तो आंखें क्रिमिनल रहती हैं। सिविल तब बनेगी जब अपने को आत्मा समझेंगे, देही समझेंगे। देही अभिमानी होंगे तो फिर तुमको आंखें धोखा नहीं देंगी। देही अभिमानी नहीं तो माया धोखा देती रहेगी। इसलिए पहले तो आत्म अभिमानी बनना है। बाबा कहते हैं अपना चार्ट दिखाओ तो मालूम पड़े। अगर अभी तक झूठ, पाप, गुस्सा है तो अपना ही सत्यानाश करते हैं। बाबा चार्ट देखकर समझ जाते हैं कि यह सत्य लिखा है या अर्थ भी नहीं समझा है। सब बच्चों को बाबा कहते हैं चार्ट लिखो। जो बच्चे योग में नहीं रहते वह इतनी सर्विस भी नहीं कर सकते, जौहर नहीं भरता। भल बाबा कहते हैं कोर्टों में कोई ही निकलेगा, परंतु जब तुम खुद ही योग में नहीं रहते तो दूसरों को फिर कैसे कहेंगे? सन्यासी कहते हैं सुख कागविष्टा के समान है, सब कुछ वह सुख का नाम ही नहीं लेते हैं। तुम जानते हो भक्ति अथा है, उसमें कितने आवाज हैं। तुम्हारी नॉलेज तो बहुत शांति की है। बोलो शांति का सागर तो बाप ही है।
अपने को आत्मा समझ बाप को याद करना है। बाप कहते हैं मन मना भव, यह अक्षर भी नहीं कहो। हिंदुस्तान की है हिंदी भाषा, फिर संस्कृत दूसरी भाषा क्यों? अब इन सब भाषाओं को छोड़ो, पहले तुम भाषण करो कि अपने को आत्मा समझो। बहुत हैं जो अपने को आत्मा भी नहीं समझ सकते, याद ही नहीं कर सकते, अपने घाटे को कोई समझ ना सके। कल्याण तो है ही बाबा की याद में। और कोई सत्संग में ऐसे नहीं कहते हैं कि अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो। बच्चे कभी बाप को एक जगह बैठ याद करते हैं क्या? उठते बैठते बाप की याद है ही। आत्म अभिमानी बनने की प्रैक्टिस करनी है। तुम बहुत बोलते हो, इतना बोलना नहीं चाहिए। मूल बात है याद की यात्रा। योग अग्नि से ही तुम पा, <coughs> पावन बनेंगे। इस समय सब दुखी हैं, सुख मिलता ही है पावन बनने से। तुम आत्म अभिमानी हो किसी को समझाएंगे तो उनको तीर लगेगा। कोई खुद विकारी और किसी को कहे निर्विकारी बनो तो उसको तीर नहीं लगेगा। बाप कहते हैं बच्चे तुम खुद बाप की याद में रहो, याद की यात्रा पर नहीं रहते, इसलिए तीर भी नहीं लगता। अब बाप कहते हैं बीती सो बीती, पहले अपने को सुधारो। दिल से पूछो, हम अपने को आत्म अभिमानी समझ बाप को याद कितना करते हैं। जो बाप हमको विश्व का मालिक बनाते हैं, हम शिव बाबा के बच्चे हैं तो ज़रूर हमको विश्व का मालिक बनना है। वही एक माशूक आकर तुम्हारे सामने खड़ा है तो उनके साथ बहुत लव होना चाहिए। लव माना याद। शादी होती है तो स्त्री का पति के साथ कितना लव होता है। तुम्हारी भी <coughs> सगाई हुई है, शादी नहीं। वह तो जब विष्णुपुरी जाएंगे पहले शिव बाबा के पास जाएंगे, फिर ससुर घर जाएंगे। सगाई की खुशी कम होती है क्या? सगाई हुई और याद पक्की हुई। सतयुग में भी सगाई होती है, परंतु वह सगाई कब टूटती नहीं, अकाली मृत्यु नहीं होती। यह तो यहाँ होती है। तुम बच्चों को भी गृहस्थ व्यवहार में रहते पवित्र बनना है।
बल बहुत नज़दीक में रहते फिर भी उन्नति नहीं होती, तो उस लव से आते, जो उस लव से आते हैं उनकी बहुत उन्नति होती है। याद ही नहीं तो लव भी नहीं रहता, तो उनकी शिक्षाओं को भी धारण नहीं कर सकते। शिव बाबा की शिक्षाओं को भी धारण नहीं कर सकते क्योंकि उनसे प्यार ही नहीं है। भगवानुवाच्य, तुम बच्चे सबको यही पैगाम दो, काम महाशत्रु है जो आदि मध्य अंत दुख देता है। तुम तो पवित्र सतयुग के मालिक थे, अभी तुम गिरकर गंदे बन पड़े हो। अब यह अंतिम जन्म फिर से पवित्र बनो। काम चिता पर बैठने का हथियाला कैंसिल करो। तुम बच्चे जब योग में होते हो तब किसी की बुद्धि में बैठेगा ज्ञान तलवार में योग का जौहर चाहिए। पहली मुख्य बात, बच्चे कहते हैं बाबा हम बहुत मेहनत करते हैं तब मुश्किल कोई निकलता है। बाबा कहते हैं योग में रह कर के समझाओ, याद की यात्रा की मेहनत करो। रावण से हारकर विकारी बने हो, अब निर्विकारी बनो। बाबा की याद से तुम्हारी सब मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएंगी। बाबा स्वर्ग का मालिक बनाते हैं। बाबा डायरेक्शन तो बहुत देते हैं परंतु बच्चे अच्छी तरह कैच नहीं करते हैं और और बातों में चले जाते हैं। मुख्य तो है ही बाप का पैगाम दो, परंतु खुद ही याद नहीं करेंगे तो दूसरों को कैसे कराएंगे। <coughs> ठगी तो नहीं चलेगी। दूसरों को कहीं विकार में नहीं जाओ, खुद जाएं तो जरूर दिल खाएगी ना। ऐसे भी ठग हैं। इसलिए बाबा कहते हैं मूल बात है अलफ। अलफ को जानने से तुम सब कुछ जान जाएंगे, अलफ को ना जानने से तुम कुछ भी <coughs> समझ नहीं सकेंगे। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार। गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार। Good morning, diamond morning, ओम नमस्ते।
धारणा के लिए मुख्य सारे हैं, अंदरूनी बाबा के याद की खुशी में रहकर फिर दूसरों को बाप का परिचय देना है। सबको एक बाप की ही महिमा सुनानी है। सेकंड पॉइंट, आत्म अभिमानी बनने की बहुत बहुत प्रैक्टिस करनी है, बहुत बोलना नहीं है। बीती सो बीती कर पहले स्वयं को सुधारना है। याद की यात्रा का सच्चा चार्ट रखना है। वरदान, ब्राह्मण जीवन में वैरायटी अनुभूतियों द्वारा रमणीकता का अनुभव करने वाले संपन्न आत्मा भाव। <coughs> स्पष्टीकरण, जीवन में हर मनुष्य आत्मा की पसंदी वैरायटी है। तो सारे दिन में भिन्न भिन्न संबंध, भिन्न भिन्न स्वरूप का वैरायटी अनुभव करो तो बहुत रमणीक जीवन का अनुभव करेंगे। ब्राह्मण जीवन भगवान से सर्व संबंध अनुभव करने वाली संपन्न जीवन है, इसलिए एक भी संबंध की कमी नहीं करना। अगर कोई छोटा या हल्का आत्मा का संबंध मिक्स हो गया तो सर्व शब्द समाप्त हो जाएगा। जहाँ सर्व है वहाँ ही सफलता है, इसलिए सर्व संबंधों से स्मृति स्वरूप बनो। स्लोगन, बाप समान अव्यक्त रूपधारी बन प्रकृति के हर दृश्य को देखो तो हलचल में नहीं आएंगे। बाप समान अव्यक्त रूप बन प्रकृति के हर दृश्य को देखो तो हलचल में नहीं आएंगे। ये अव्यक्त इशारा आपने आह्वान किया है कि पुरानी दुनिया जाए और नई दुनिया आए, तो जरूर नीचे ऊपर होगी ना, तब तो जाएगी। इसलिए कुछ भी हो आपको बेफिक्र बनना है। पुरानी दुनिया में, पुराने मकान में ज़रूर कभी कुछ टूटेगा, कभी कुछ गिरेगा, नथिंग न्यू। यह सब होना ही है और हो रहा है, और हम बेफिक्र बादशाह हैं। ओम शांति।